नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज हम जानेंगे गुरुवार व्रत की उद्यापन विधि। जैसे कि गुरुवार व्रत का पूजन कैसे करना चाहिए, पूजा करने के क्या नियम होते हैं अथवा हम क्या-क्या सावधानियां रखें इस दिन, ये सभी जानकारी मैंने आपको दी है। प्लीज आप उसे चेकआउट अवश्य करें। इस वीडियो में हम आपको गुरुवार व्रत की उद्यापन विधि बताएंगे। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, गुरुवार का व्रत बहुत ही फलदायी होता है। सभी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए इस व्रत को किया जा सकता है और इस व्रत को यदि हम पूरे श्रद्धा और नियम से करते हैं तो हमारी मनोकामनाएं अवश्य पूर्ण होती हैं। दोस्तों, गुरुवार का व्रत अथवा उद्यापन हमेशा शुक्ल पक्ष में ही करना चाहिए। ये हमारे लिए बहुत ही शुभकारी होता है। तो गुरुवार का व्रत उद्यापन आपको अपने संकल्प के अनुसार करना है। जैसे कि जब भी आप व्रत की शुरुआत करते होंगे तो संकल्प लेना चाहिए कि हमें कितने गुरुवार का व्रत रखना है। उसी के अनुसार जब आपका संकल्प संपूर्ण हो जाए तब आप यह उद्यापन विधि कर सकते हैं। आप चाहें तो उसी गुरुवार को करें या फिर वो पूरा होने के बाद जो आने वाला गुरुवार होता है उस दिन भी आप कर सकते हैं अपनी सुविधा और समय के अनुसार। तो चलिए हम जानते हैं कि उद्यापन विधि में किन विशेष सामग्रियों की आवश्यकता होती है और ये सभी सामग्री यदि आप एक दिन पहले लेके रखते हैं तो आपके लिए ज्यादा ही उपयुक्त होता है। पूजा के लिए हमें चाहिए सवा मीटर पीला कपड़ा, सवा पाव चने की दाल, सवा पाव गुड़, सवा पाव बेसन की बनी मिठाई जैसे कि बूंदी अथवा बूंदी के लड्डू या फिर बेसन के लड्डू। साथ में चाहिए मुनक्का, पीले फूलों की माला, पीले फल, केले, पपीता और पीला चंदन, हल्दी की गांठ, केसर, केले का एक छोटा पौधा, तुलसी पत्र और गुरुवार व्रत की एक पुस्तक जो आप पढ़ेंगे। उसके अलावा ये सभी चीजें आपको दान करनी है, इसलिए ये सभी चीजें आपको एकत्र कर कर रखनी चाहिए। दोस्तों, मैंने आपको सूक्ष्म विधि से बताया है कि इतना आपको लेना ही है। यदि इसके अलावा आपका सामर्थ्य है तो आप इससे अधिक भी ले सकते हैं। जैसे कि पीले कपड़े में आप ब्राह्मण को देने के लिए पीले वस्त्र, पीली धोती, पीला कुर्ता, इस तरह की चीजें भी आप ले सकते हैं। चने की दाल में आप सवा किलो कर सकते हैं, सवा पांच किलो कर सकते हैं अथवा गुड़ भी इसी प्रकार से बढ़ाया जा सकता है। सभी चीजें आप अधिक भी कर सकते हैं, लेकिन इससे कम में आप उद्यापन विधि नहीं कर सकते हैं।
इन सभी चीज़ों को एकत्र करने के बाद अब हम जानेंगे कि हम कैसे इसे हमें दान करना है। तो आपने जैसे प्रत्येक गुरुवार को सुबह सवेरे सभी कार्यों को निपटाते हुए स्नान ध्यान करना है, उसके बाद स्वयं पीला वस्त्र धारण करना है और पूजा की सभी तैयारी जैसे आपने करते हैं प्रत्येक गुरुवार को उसी तरह से पूजा विधि करनी है। पूजा में आपको केसर का चंदन भगवान विष्णु को भी लगाना है और स्वयं भी लगाना चाहिए। और साथ में जो केले का पौधा आपने लिया है दान करने के लिए, उसे भी आपने वहां पे रख लेना है। और जो ये सभी वस्तुएं हैं आपको इसी पीले कपड़े में रखकर भगवान विष्णु को पूजा के साथ अर्पित करना चाहिए। और फिर जैसे प्रतिदिन आप पूजा करते हैं उसी तरह पूजा करें, उन्हें भोग लगाएं और भगवान को पीले फूलों की माला अर्पित करें और कथा पढ़ें और भगवान विष्णु के मंत्रों का जप करें। आप हवन भी कर सकते हैं। हवन करने के लिए आप 11 बारी, 21 बारी और 108 बारी अपने समय के अनुसार ये हवन विधि आप करें। और सभी चीजें आप भगवान विष्णु को अर्पित करने के बाद आप उनसे प्रार्थना करें कि हे भगवान विष्णु, आपकी कृपा से हमारा व्रत संपूर्ण हुआ, हमने इतने व्रत का संकल्प लिया था, आज वह संपूर्ण हुआ और हमने उद्यापन विधि करी है। इस पूजा को आप सहर्ष स्वीकार करें और हमारी मनोकामना पूर्ण करें। उसके बाद केले के पौधे की परिक्रमा आपको करना चाहिए। परिक्रमा आप 7, 11, 21 बारी करें। उसके बाद भगवान विष्णु की आरती करें और क्षमा अवश्य मांगें। इस तरह से आपकी उद्यापन विधि यहाँ पे संपूर्ण होती है दोस्तों। लेकिन जैसा कि दान के बिना कोई भी व्रत संपूर्ण नहीं माना जाता है, तो इसलिए आपको एक ब्राह्मण को भोजन अवश्य कराना चाहिए और भोजन में पीली वस्तुओं का प्रयोग करना चाहिए, जैसे कि पीली मिठाइयाँ, पीले फल। भोजन के बाद ब्राह्मण को दान देकर सभी वस्तुएं देकर आपको उन्हें विदा करना चाहिए। यदि आप भोजन नहीं करा सकते हैं तो ऐसे में आपको सभी कच्ची वस्तुएं एक थाल में एकत्र करना है और साथ में जो आपने उद्यापन विधि के लिए सामग्री एकत्रित करी है वह भी किसी विष्णु मंदिर अथवा लक्ष्मी नारायण मंदिर में केले के पौधे के साथ में दान करना चाहिए और भगवान का दर्शन करके आप अपनी उद्यापन विधि संपूर्ण करें। तो दोस्तों, यह थी भगवान विष्णु की उद्यापन विधि। यदि हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें न्यू वीडियोस के लिए। Thank you.